Hello student, today I am Arti Saklani, your chemistry teacher, going to continue your first chapter in chemistry that is solid state. बच्चों, इससे पहले हमने प्रीवियस वीडियो में जितने भी SOLID STATE के बारे में मैंने बताया था आपको, उसमें मैंने SOLID STATE की डेफिनेशंस, उसकी जनरल प्रॉपर्टीज़ और टाइप्स ऑफ सॉलिड्स के बारे में हमने इससे पहले पढ़ा था। उसमें आपका जो क्लासिफिकेशन सॉलिड का किया था, उसमें आपके जो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स that में जिससे आपका सॉलिड सिंथेसाइज होता है, फॉर्म्ड होता है, वो आपका किस तरह से उसमें अगर एक परफेक्ट अरेंजमेंट देखने को मिलता है तो वो आपका परफेक्ट सीक्वेंस के बेस पे हम उस सॉलिड्स को क्रिस्टलाइन सॉलिड बोल रहे थे। और जब आपका एक परफेक्ट अरेंजमेंट, एक थ्री डायमेंशनल सीक्वेंस नहीं होता है प्रॉपर, उसे हम एमॉर्फस सॉलिड्स कह रहे थे। क्रिस्टलाइन सॉलिड्स की अगर बात करें तो वो आपका एक क्या था, परफेक्ट सॉलिड की कैटेगरी में आ रहा था, और एमॉर्फस सॉलिड जो था वो आपका फॉल्स स्यूडो सॉलिड्स कह रहे थे और आपका सुपर कूल्ड उनको सॉलिड कह रहे थे। उसके बाद हमने SOLID STATE की जो सेकंड वीडियो में हमने पढ़ा था वो था आपका टाइप्स ऑफ यूनिट सेल था कि आपकी यूनिट सेल किसे कहते हैं, तो वो आपका मिनिमम रिपीटिंग पोर्शन किसी भी क्रिस्टल लैटिस के अंदर, किसी भी सॉलिड के अंदर वो मिनिमम पार्ट जिससे आपका कंप्लीट सॉलिड की फॉर्मेशन होती है, तो उसको हम यूनिट सेल कह रहे थे। ऑलराइट, और यूनिट सेल जब आपका अरेंज होते होते एक क्रिस्टल लैटिस, एक कंप्लीट स्ट्रक्चर तैयार करता है, जब आपकी यूनिट सेल डिफरेंट डायरेक्शन में क्या होती है बच्चों, अरेंज होती चले जाती है, तो वो एक कंप्लीट स्ट्रक्चर तैयार करती है और उस कंप्लीट स्ट्रक्चर को हम क्या बोल रहे थे, आपका क्रिस्टल लैटिस और स्पेस लैटिस हम उन्हें कह रहे थे। आज के इस वीडियो में बच्चों मैं कंटिन्यू करेंगे उसी चैप्टर को। इसमें आपका हम पढ़ेंगे number of atoms per unit cell. Okay, तो आपका पर यूनिट सेल में आपके कितने नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट होते हैं, इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में आज बताऊंगी। तो सबसे पहले हम नंबर ऑफ एटम्स को इस जो डिनोट करते हैं बच्चों को, हम डिनोट करते हैं कैपिटल जेड से। ऑलराइट, इस चैप्टर का जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये चैप्टर आपका न्यूमेरिकल बेस्ड चैप्टर है और यहाँ पे आपका जो न्यूमेरिकल स्टार्ट होते हैं बच्चों, वो आपका न्यूमेरिकल की फर्स्ट लाइन जो होती है वो आपका सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल या आप बीसीसी यूनिट सेल या आप फेस सेंटर्ड यूनिट सेल, ये लाइन आपकी स्टार्टिंग लाइन होगी किसी भी न्यूमेरिकल की। तो उस लाइन से ही या उस फर्स्ट बीसीसी एफसीसी वर्ड से आपको आइडेंटिफाई करना है कि आपके यूनिट सेल में जेड की वैल्यू जो है वो आपको कितनी पुट करनी है। तो इस वीडियो में मैं आपको उसी जेड की वैल्यू हम किस तरह से टाइप ऑफ यूनिट सेल के बेस पे हम क्या करते हैं, उनको जेड की वैल्यू को निकालेंगे या पुट करेंगे, वो हम सीखेंगे। ऑलराइट, तो let's start today session. Solid state number of atoms per unit cell that is capital Z. ठीक है, अब आपका बच्चों क्या है आपका the contribution atoms and total number of atoms in different types of cubic unit cells are, कि आपकी यूनिट सेल जो थी कितने टाइप की यूनिट सेल्स थी, हमने क्लासिफिकेशन किया था यूनिट सेल का। फर्स्ट आपकी थी सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल, जिसे हम बोले बोला था प्रिमिटिव यूनिट सेल। ऑलराइट, और सेकंड टाइप जो यूनिट सेल थी वो थी आपकी नॉन प्रिमिटिव यूनिट सेल और सेंटर्ड यूनिट सेल। तो सेंटर्ड यूनिट सेल आपकी अगेन क्लासीफाई थी थ्री टाइप से। फर्स्ट is FCC, that means face centred cubic unit cell. Second one BCC, that means body centred unit cell, and third is end centred unit cell. ठीक है, तो अब हम जो आपके सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल्स में थे उसमें मैंने आपको बताया था कि सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल में आपके क्या होते हैं, जो नंबर ऑफ एटम्स बच्चों प्रेजेंट होते हैं वो आपके कहाँ होते हैं, सिर्फ कॉर्नर्स में प्रेजेंट होते हैं, लाइक this. सपोज आपका ये सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल का आपका एक स्ट्रक्चर है, इसमें जो आपके नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट होंगे वो कहाँ प्रेजेंट होंगे बच्चों, सिर्फ कॉर्नर्स में। तो in simple cubic unit cell there is eight eight constituent particles present at all corners. All right, all right. तो आपका जो सिंपल यूनिट सेल थी उसमें हमने कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स की जो पोजीशंस थी बच्चों वो कहाँ पे थी, ओनली एट कॉर्नर्स। ठीक है, तो simple cubic cubic unit cell या प्रिमिटिव यूनिट सेल में अगर आपसे कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स पूछे जाते हैं कि कौन सी पोजीशन में प्रेजेंट होते हैं, तो वो सिर्फ आपके कॉर्नर्स में प्रेजेंट होते हैं। और कॉर्नर्स में आपके कितने constituent particles simple cubic unit cell में प्रेजेंट होते हैं बच्चों, एट। ओके, तो उसी बेसिस पे बच्चों अब आपका जो आपका कॉर्नर्स का एक एटम है, तो ये तो हमने क्या ली थी बच्चों, एक सिंपल आपकी यूनिट सेल ली थी जो आपका कंप्लीट लैटिस, क्रिस्टल लैटिस जो पूरे सॉलिड को बनाएगी, उसमें आपकी ये क्या है, आपकी यूनिट सेल आपके और डायरेक्शन में अटैच्ड होती रहती हैं। That means ऊपर की साइड भी यूनिट सेल अटैच्ड होगी, यहाँ भी अटैच्ड होगी, बॉटम में भी, और इस साइड भी आपकी यूनिट सेल आपकी अटैच्ड होते होते आपके क्या बनाएगी, एक इस तरह का कुछ स्ट्रक्चर बनाएगी। ऑलराइट, तो आपका ये जो आपका यूनिट सेल है, ये आपकी यूनिट सेल सेम ये वाली यूनिट सेल है। ऑलराइट, तो इसके क्या है आपके इस साइड भी आपकी यूनिट सेल अरेंज हुई, इसके पीछे भी आपकी यूनिट सेल अरेंज हुई, अपर साइड में भी अरेंज हुई, और इस तरह से आपका कंप्लीट एक स्ट्रक्चर जो एक परफेक्ट सीक्वेंस हमें दिखने को मिलता है, ये आपका क्या है, ये कंप्लीट हम स्ट्रक्चर को क्या बोलेंगे, क्रिस्टल लैटिस और स्पेस लैटिस। ऑलराइट, अब अगर मैं बात करूं कि आपका जो कॉर्नर का एक एटम होता है, ठीक है, किसी भी यूनिट सेल का एक जो कॉर्नर का एटम है वो आपके डायरेक्ट कितने यूनिट सेल से डायरेक्ट कनेक्टेड रहता है। तो सेम बच्चों ये वाला स्ट्रक्चर आपका यहाँ पे अगर मैं ये लेके चलूँ कि इस यूनिट सेल की मैं आपको बात कर रही हूँ और इसमें जो ये मैंने आपका एटम लिया है, ये कॉर्नर का एक एटम है, ये आपका डायरेक्ट अटैच्ड होता है एट यूनिट सेल से। ओके, तो वो यूनिट सेल हम काउंट कर सकते हैं किसी भी आपका क्रिस्टल लैटिस के अंदर। First unit cell, second unit cell जो आपका क्या करेगी, इस कॉर्नर्स के एटम्स को टच करेगी। Alright, third unit cell, fourth unit cell and ये तो बॉटम की यूनिट सेल हो गई, इसके आपके टॉप की यूनिट सेल्स कौन कौन सी है, fifth unit cell, six unit cell, seventh unit cell and eighth unit cell. That means आपका किसी भी यूनिट सेल के कॉर्नर्स के एक एटम को एट यूनिट सेल क्या करती हैं बच्चों, अटैच करती हैं। ठीक है, डायरेक्ट उसके कॉन्टैक्ट में आती हैं। ठीक, तो जो आपका एट कॉर्नर्स का जो आपका कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स होगा, a corner atom in cubic unit cell is shared by eight unit cell.
ठीक है, तो आपका कॉर्नर्स का कोई भी एटम किसी भी यूनिट का क्या होगा, एट यूनिट सेल के साथ शेयर्ड होता है। ठीक है, दैट मीन्स डायरेक्ट कनेक्शन में आपका कॉन्टैक्ट में आता है। ठीक है, अब ये आपका कहाँ पे आपका रोल प्ले करेगा ये मैं आपको बाद में बताती हूँ। पहले आप जितने हमने यूनिट सेल के बारे में पढ़ा था कि आपका ये तो कॉर्नर्स के एटम की बात कर दी, अब आपका कॉर्नर्स का एटम क्या होता है, आपका सभी यूनिट सेल में प्रेजेंट होता है, सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल में भी, बीसीसी में भी और एफसीसी में भी और एंड सेंटर्ड में भी। अब हम बात करेंगे कि जो फेस सेंटर्ड यूनिट सेल होती है, ठीक है, या आपका फेस का जो आपका एटम होता है वो आपका कितने यूनिट सेल के साथ क्या होता है, शेयरिंग करता है अपनी, या कितने यूनिट सेल के साथ वो आपका डायरेक्ट कांटेक्ट में आता है। तो a face centred atom in a cubic unit cell is shared by two unit cell. ठीक है, तो फेस का जो एटम होता है बच्चों वो आपका दो यूनिट सेल के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में आता है। वो किस तरह से, देखो यहाँ पे ये आपका एक यूनिट सेल मैंने आपके लिए है। ठीक है, तो फेस सेंटर्ड मतलब आपका फेस मैंने आपको बताई थी कि आपका, लेट्स सी वंस अगेन, ये आपका यूनिट सेल है। यूनिट सेल में आपके मैंने बताए थे कि कॉर्नर्स कितने, एट कॉर्नर, जो मैंने आपका इस टॉप वाली आ, सेल में आपको बताया। अभी मैं आपको सिर्फ फेस के एटम्स बताऊंगी कि फेस कौन कौन सी है। तो मैंने बताया था कि कितनी एक क्यूब में आपके कितने फेसेस होते हैं, सिक्स फेजेस। कौन कौन से फेज हैं बच्चों, एक ही आपका टॉप फेज है, ठीक है, एक आपका ये साइड फेज, सेकंड फेज, ये आपका थर्ड फेज, बॉटम फेज, ये आपका फोर्थ फेज, ऑलराइट, ये आपका back face, fifth face and this one is front face. That means six faces present in a cubic unit cell. Okay, तो अभी हम बात कर रहे हैं कि जो आपके फेस सेंटर्ड एटम्स होते हैं, फेस सेंटर्ड मतलब आपका जो फेजेस में प्रेजेंट होंगे, ठीक है, ईच फेजेस में क्या होता है, एफसीसी में ईच फेजेस में कॉर्नर्स के साथ साथ कॉर्नर्स के एटम तो एफसीसी से में प्रेजेंट होंगे, बट कॉर्नर्स के एटम के साथ साथ एफसीसी जो यूनिट सेल है उसके आपके ईच फेसेस में एक्स्ट्रा एटम प्रेजेंट होते हैं। तो ईच फेज मतलब आपके जो ये सिक्स फेजेस हमने काउंट किए, इनमें आपके एक एक एक्स्ट्रा एटम क्या होंगे, प्रेजेंट होंगे। तो ये चार फेजेस चारों कॉर्नर की हो गई, एक है आपकी बैक फेज उसमें एक एटम और एक आपका ये फ्रंट फेज इसमें आपका एक एटम। तो ये सिक्स एटम्स आपके एफसीसी में क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं ईच फेसेस में। ओके, तो अभी हम बात कर रहे हैं कि जो आपका फेस का एटम होता है वो आपका कितने यूनिट सेल के साथ शेयर्ड होता है या आपका कितने यूनिट सेल के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में आता है। ठीक है, ये आपको इस स्ट्रक्चर से समझ में आ जाएगा। ये आपकी यूनिट सेल है, इसका एक फेसेस का एटम, दैट मीन्स हम इसकी बात कर रहे हैं। ऑलराइट, तो ये आपका फेस है, ये आपका इस साइड से भी जब आपकी यूनिट सेल क्या होगी इसके साथ कनेक्ट होंगी तो आपका उसके साथ क्या करेगा, डायरेक्ट आपका कॉन्टैक्ट में आएगा। ठीक है, ये आपका इसके साथ दो यूनिट सेल के साथ डायरेक्ट सेम इसकी तरह आपका क्या होगा, कॉन्टैक्ट में आएगा। तो a face centred atom in a cubic unit cell is shared by two unit cell. तो दो यूनिट सेल से डायरेक्ट कनेक्टेड कनेक्शन में आता है आपका जो फेस में सेंटर्ड आपका एटम होता है। Alright, now next is body centred atom. जो हमने third type of unit cell की बात की थी वो था आपका बीसीसी, तो उसको हम बोल रहे थे body centred cubic unit cell. तो बॉडी सेंटर्ड में भी क्या होता है बच्चों, आपका एट कॉर्नर्स में तो आपके एज it is, जैसे ये है तो कॉर्नर्स में तो आपके सबके साथ कॉमन है कि कॉर्नर्स के एटम सब यूनिट सेल में प्रेजेंट होंगे। बट बीसीसी में आपका इसके अलावा जो आपका क्या होगा, जो आपका एक्स्ट्रा एटम प्रेजेंट होगा वो कहाँ पे होगा, let's see. Suppose आपका ये बीसीसी आपका क्यूबिक यूनिट सेल है, ये आपका बीसीसी यूनिट सेल हो गया, आ, ये आपका सिंपल क्यूब, इसमें आपका एट कॉर्नर्स में मैंने कहा कि आपके सारे यूनिट सेल में एट कॉर्नर्स कॉमन है, ये आपके सभी में चलेंगे। इसके अलावा अगर आपका बीसीसी बोला जाता है तो बीसीसी में जो आपका एक्स्ट्रा एटम होता है वो बच्चों आपका बॉडी सेंटर्ड, मतलब आपका क्यूब में बिल्कुल एक सेंटर में आपका एक एक्स्ट्रा एटम प्रेजेंट होगा। और ये जो एटम है ये आपका कितनी यूनिट सेल के साथ और शेयर्ड होता है, ये आपका किसी भी यूनिट सेल, देखो आपका कहाँ पे है, एक क्यूब के बिल्कुल सेंटर में है, that means इसके कांटेक्ट में आपकी सिर्फ ये यूनिट सेल है, इसके अलावा आपकी कोई भी दूसरी यूनिट सेल इसके डायरेक्ट कनेक्शन में नहीं होगी। तो वही मैंने आपका यहाँ पे इस आपको बताया है, a body centred atom in any cubic unit cell is not shared by any other unit cell. Alright, अब आपका बच्चों ये एक तरह जो मैंने आपको तीनों चीज़ें बताई, इसके बेस पे मैंने आपको ये समराइज करके एक डायग्रामेटिकली समझाने की कोशिश की है कि आपका सपोज दो यूनिट सेल आपकी ये कनेक्टेड है, ठीक है, तो ये जो कॉर्नर्स के एटम है, ठीक है, जो मैंने डार्क बॉल से आपको दिखाया है ये ब्लू कलर के, ये आपके कॉर्नर्स के एटम हैं। तो कॉर्नर्स के एटम जो होते हैं वन बाई एट से मल्टीप्लाई होते हैं, ठीक है। कॉर्नर्स के एटम्स के लिए जब भी हम आपका number of atoms find out करेंगे तो उसका आप मल्टीप्लिकेशन करोगे वन बाई एट से। और ये वन बाई एट से क्यों किया, क्योंकि हमने अभी आपका प्रीवियस पहले मैंने बताया था आपका कि जो कॉर्नर्स का आइटम होता है वो आपका क्या होता है, एट यूनिट सेल के साथ डायरेक्ट कनेक्टेड होता है। ऑलराइट, इसलिए हम जब भी पर यूनिट सेल में कॉर्नर्स के एटम्स का पार्टिसिपेशन दिखाएंगे तो आप क्या करेंगे, उसमें वन बाई एट से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो आपके कॉर्नर्स के एटम, जितने भी कॉर्नर्स के एटम्स हैं किसी भी यूनिट सेल में, उसको मैंने वन बाई एट से मल्टीप्लाई किया है। और जो फेस सेंटर्ड है, ये फेसेस के एटम्स हैं जो आपका सिंपल सर्कल्स के थ्रू दिखाए हैं ईच फेसेस, तो ये आपका टू टू यूनिट सेल से क्या होते हैं, डायरेक्ट कनेक्टेड होते हैं, तो इसलिए आपका जो फेसेस के एटम्स होंगे वो वन बाई टू से मल्टीप्लाई होंगे। और जो आपका बॉडी सेंटर जो बीसीसी था वो आपका सिर्फ एक यूनिट सेल से क्या था, कवर्ड था, वो आपका दूसरी यूनिट सेल के साथ किसी के साथ भी कनेक्टेड नहीं रहता है, इसलिए आपका जो बॉडी सेंटर्ड है वो आपका सिंपल वन एटम से ही मल्टीप्लिकेशन होता है।
ऑलराइट, तो contribution one by eight at corners and one by two at face centred of the atoms in FCC. तो एफसीसी में जो आपके total number of atoms present होते हैं एट कॉर्नर्स के, वो वन बाई एट से मल्टीप्लाई होंगे, और जो आपका फेस सेंटर्ड में है वो आपके वन बाई टू से मल्टीप्लाई होंगे। Alright, contribution of one at the body centred, और जो बॉडी सेंटर्ड बीसीसी में होगा वो आपका सिर्फ वन यूनिट सेल से कंट्रीब्यूशन होने के कारण उसका मल्टीप्लिकेशन आपका ओनली वन यूनिट सेल से, या वो आपका सिर्फ वन यूनिट सेल के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में रहता है। ऑलराइट, ओके, तो बच्चों जो हमने अभी मैंने आपको बताया कि आपका किस तरह से हम number of atoms per unit cell आपका क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे, उसी बेस पे आपका ये आपका समरी बेस्ड आपका एक टेबल बनाया है, आपको इसको ध्यान रखना है। तो आपकी सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल की बात करी थी जिसे हम प्रिमिटिव यूनिट सेल कह रहे थे, second one body centred cubic unit cell and third one FCC या face centred cubic unit cell. Alright, आपका एंड सेंटर्ड जो यूनिट सेल है वो आपका अभी फ़िलहाल एनसीईआरटी सिलेबस कवर नहीं कर रहा है, इसलिए मैंने आपका उसको यहाँ पे बताया भी नहीं है। ठीक है, अगर आपको उसके से रिलेटेड नंबर ऑफ एटम्स भी फाइंड आउट करने सीखने हैं तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में जाके आप उसका मुझसे एक्सप्लेनेशन मांग सकते हैं, तो मैं आपके नेक्स्ट जो वीडियो बनाऊंगी उसमें आपका उसमें भी पर यूनिट सेल आपके कितने नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट होते हैं वो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगी। तो आपका क्या है, तीनों में कॉमन जो थी वो आपकी एट कॉर्नर्स में सभी यूनिट सेल में प्रेजेंट होते हैं। तो एट का मैंने कहा कि आपका क्या करना पड़ेगा, वन बाई एट से मल्टीप्लिकेशन करने पड़ेगा। तो eight atoms present at all corners multiply one by eight, तो आपकी number of atoms at corners निकल जाएंगे वन। ठीक है, in simple cubic unit cell, in body centred and in FCC unit cell, that means face centred cubic unit cell. तो कॉर्नर्स में आपके नंबर ऑफ एटम्स आ गए वन। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बोलें कि number of atoms at faces, तो सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल में तो बच्चों फेसेस में कोई एटम प्रेजेंट नहीं होता है, ठीक है, और ना ही आपके बॉडी सेंटर्ड में प्रेजेंट होता है। तो इसका मतलब हुआ कि जेड की वैल्यूज़ जो आएगी आपकी सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल के लिए वो सिर्फ वन आएगी। क्यों? क्योंकि सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल में क्या था, सिर्फ आपके कॉर्नर्स में प्रेजेंट थे इस तरह से। ठीक है, तो कॉर्नर्स के एटम्स हमने पढ़ा कि वन बाई एट से मल्टीप्लाई होगा, जेड की वैल्यू आपकी सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल के लिए आ गई वन। तो न्यूमेरिकल में जहाँ पे भी आपके पास आएगा a simple cubic unit cell, तो जेड की वैल्यू आप क्या पुट करेंगे, one. Alright, next one is body centred. तो बॉडी सेंटर्ड में आपके एट कॉर्नर्स के साथ साथ कहाँ प्रेजेंट होता है, आपका एटम प्रेजेंट होता है क्यूबिक यूनिट सेल के सेंटर में, बॉडी सेंटर्ड में। तो एट का तो आपका कॉर्नर्स का ऐसे ही निकालेंगे, कॉर्नर्स के eight into one by eight value आ गई आपकी नंबर ऑफ एटम्स की वन। आपका फेसेस में प्रेजेंट नहीं होता है बीसीसी में, बॉडी सेंटर्ड में होता है, तो वो आपका वन। तो total number of atoms in BCC आ गए आपके टू।
तो that mean Z की वैल्यू टू। अगर आपके पास न्यूमेरिकल स्टार्ट होता है अब BCC unit cell, that mean body centred unit cell, तो जेड की वैल्यू आप पुट करेंगे टू। और last one face centred unit cell, that means आपके एट कॉर्नर्स में प्रेजेंट, आपकी वैल्यू आ गई वन। एंड एक्स्ट्रा एटम कहाँ प्रेजेंट थे, सिक्स फेजेस में, ठीक है। सिक्स फेजेस में हमने बात की थी अभी कि आपकी जो बीसीसी है उसमें ईच फेसेस में आपका एक्स्ट्रा एटम प्रेजेंट होगा। तो सिक्स फेजेस में जो प्रेजेंट है वो आपका कितने से कॉन्टैक्ट में रहता है, टू यूनिट सेल से, तो उसको मल्टीप्लाई करेंगे वन बाई टू से, तो वैल्यू आ जाएगी फेसेस की थ्री और एट कॉर्नर्स पे वन। तो total number of atoms present in face centred unit cell is four, ठीक। तो ये आ गई आपकी जेड की थ्री वैल्यूज जो आपको आगे इस चैप्टर में हेल्प करेगी, या आपके जितने भी न्यूमेरिकल आपके आएंगे वहाँ पे आपको ये वैल्यू पुट करनी है और आपने ये ध्यान रखना है। Okay, now next is relationship between nearest neighbour distance A and radius of atom R and the edges of unit cell A for pure element, ठीक है। अब आपका रेडियस बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ से भी आपके आगे न्यूमेरिकल बन सकते हैं इस फॉर्मूला बेस्ड, तो आपको ये भी थोड़ा सा ध्यान रखना है कि आपका क्या रिलेशनशिप है नियरेस्ट नेबरिंग डिस्टेंस और रेडियस और आपका एजेस ऑफ यूनिट सेल। तो एज हम किसे कह रहे थे बच्चों, एज आपकी ये डिस्टेंस थी, ठीक है। इसको हम ए से इंडिकेट करते हैं, A is edge length of a unit cell, all right. तो ये ऑल एजेस आर सेम, आपकी इक्वल होती है, आपको मालूम है क्यूबिक यूनिट सेल में, तो हम इसको ए से इंडिकेट कर रहे थे। अब हम देखेंगे कि आपका सिंपल यूनिट सेल में आपका किस तरह से इन तीन चीज़ों के बीच में हम रिलेशनशिप फाइंड आउट करते हैं। तो सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल मैंने आपका आपके यहाँ पे पिक्चर बनाई है, आपको ये दिखाई दे रही होगी कि आपके सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल में सिर्फ कॉर्नर्स में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो एजेस कितनी हो गई आपकी, ये आपका एटम है ए और ये है आपका बी, ठीक है। तो एज डिस्टेंस आपकी जो एजेस हो गई ये ए हो गई, ठीक है। तो आपका distance between the nearest neighbour in simple cubic unit cell, ठीक। तो आपकी कितनी डिस्टेंस है आपकी ए टू नेबरिंग एटम के बीच में आपकी जो डिस्टेंस है ये ए है, ठीक है। ये भी ए है, ये भी ए है, ये भी ए है, जहाँ से भी हम देखेंगे तो टू एटम्स के बीच में जो आपकी डिस्टेंस है वो ए है, ठीक है। तो D is equal to distance is D equals to A B equals to A, ठीक है। ये डी है आपका टू नेबरिंग एटम्स के बीच की डिस्टेंस ए बी, और ये इक्वल है ए के, तो D is equal to A B equals to A. Radius क्या हो जाएगी आपकी हाफ, तो रेडियस इज इक्वल टू आपका D by two, that means A by two. तो आपका radius simple cubic unit cell का जो रेडियस का फॉर्मूला बनता है वो आपका बनता है small R is equal to A by two, right. जो भी एजेस होगी उसको अगर हम डिवाइड बाई टू कर देंगे तो आपका सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल का रेडियस हमें पता चल जाएगा, ठीक है। अब next is face centred cubic unit cell. तो फेस सेंटर्ड में आपका क्या है बच्चों, ये मैंने यहाँ पे इसकी पिक्चर भी बनाई है तो आपको दिखाई दे रहा होगा आपका कि फेस सेंटर्ड में आपका ईच फेसेस में आपका एक्स्ट्रा एटम प्रेजेंट होता है, जो मैंने आपको इंडिकेट करा हुआ है ब्लू डॉट से। तो ये आपके ईच फेसेस में आपके एक्स्ट्रा डॉट जो हैं ये आपके फेसेस में प्रेजेंट कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं। ऑलराइट, तो आपका इसमें एक ट्राइंगल बन रहा है आपका ये A B C, this one, ठीक है। तो अगर हमने distance between the nearest neighbour आपका देखना है तो आपका क्या होगा, हम इसमें क्या आ गया आपका ए सी, तो ए सी के कॉन्टैक्ट में कितने आपके एटम्स आ रहे हैं, वन टू थ्री, ठीक है। अगर हमें इसकी रेडियस निकालनी है तो डिवाइड बाय टू करना पड़ेगा, तो आपका distance is equal to A C by two, ठीक है। तो ए सी की डिस्टेंस हमें फाइंड आउट करने के लिए आपका यहाँ पे एक ट्राइंगल बन रहा है। ट्राइंगल का आपको मालूम है कि अगर हमने ए सी की डिस्टेंस निकालनी है तो कौन सा पाइथागोरस थ्योरम आप सबको मालूम होगा। अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम हम इसकी डिस्टेंस निकालेंगे किस तरह से। Now in right angle triangle A B C, आपके पास ये ट्राइंगल बन रहा है ए बी सी, इसमें ए सी अगर हमने वैल्यू निकालनी है तो A C square is equal to A B square plus B C square, ठीक है। तो A C square is equal to A B square is plus B C square, ठीक। और इसकी ए बी, ए बी क्या है आपका यहाँ पे, ए बी आपका ए है और बी सी भी आपका क्या है, ए है। तो A C square is equal to क्या हो जाएगा बच्चों आपका, A C is square is equal to A का स्क्वायर प्लस ए का स्क्वायर, ऑलराइट। तो A C square is equal to two A square हो जाएगा, ठीक है। और अब हमने ए सी की वैल्यू हमने फाइंड आउट करनी है तो ए सी का स्क्वायर खत्म किया, इस साइड का हमें स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा, तो स्क्वायर रूट हो गया आपका रूट टू इंटू ए, ठीक है। तो ए सी की डिस्टेंस निकल गई, alright. A C is equal to आपकी वैल्यू निकल गई root two into A, alright. अब डिस्टेंस हमने अभी देखा था कि डिस्टेंस आपका क्या होता है बच्चों, डिस्टेंस आपका था D equals to A C by two, तो ए सी की वैल्यू हमने कितनी निकाली, ए सी आपका निकला रूट टू इंटू ए, तो डिवाइड बाई टू अगर कर देंगे तो हमें डिस्टेंस पता चल जाएगा। तो distance is equal to root two A, that means A C by two, simplify किया ए बाई रूट टू, ठीक। और रेडियस क्या हो जाएगा आपका, रेडियस आपका डिस्टेंस बाई टू है, ठीक है। तो डिस्टेंस आपका क्या हो गया, ये आ गया आपका radius is equal to D by two, और डी बाई टू करके इसको हम डी की वैल्यू पुट करेंगे, डी आया आपका A divide by root two upon two, तो इसको सिंप्लीफाई करके आपका रेडियस निकल गया आपका for F C C A upon two root two, alright. Now next is body centred cubic unit cell. Body centred cubic unit cell में क्या है बच्चों, body centred cubic unit cell में आपको इस तरह का स्ट्रक्चर आपका हमें किसी क्यूब का दिखाई देता है, तो वो आपका बीसीसी यूनिट सेल है। तो इसमें क्या है आपका एक आपके एटम्स प्रेजेंट होंगे कॉर्नर्स में, एक आपका होगा बॉडी सेंटर्ड में, ओके। तो आपका इसमें हमें अगर हमने इसमें डिस्टेंस निकालनी है, आपका कौन सा हमने ऐसा ट्रायंगल लेना है जिसमें आपका ये बॉडी सेंटर जो एटम एक्स्ट्रा एटम आ रहा है ये आपका क्या हो, कवर हो, ठीक है। तो आपको इस होल स्ट्रक्चर में आपको इसकी स्टडी के लिए आपको फेसेस में तो ये वाला ट्रायंगल आपका क्या हो रहा है, कवर हो रहा है, तो इस ट्रायंगल में भी आपको क्या करना पड़ेगा, एसी की वैल्यू फाइंड आउट करनी पड़ेगी। और एक ट्रायंगल आपका आ रहा है कंप्लीट ये वाला ट्रायंगल बच्चों, ठीक है, तो इस ट्राइंगल में हमें ए डी की वैल्यू फाइंड आउट करनी पड़ेगी। ऑलराइट, तब हमें डिस्टेंस पता चलेगी ए डी की। ठीक, तो क्या आएगा इसमें, distance between the nearest neighbour D is equal to A D by two. Distance अगर हमने टू नेबरिंग एटम्स की निकालनी है तो हमें ये वाली डिस्टेंस पता होनी चाहिए। ठीक है, क्योंकि इसमें एक्स्ट्रा एटम जो है वो आपका इस लेंथ में आपका क्या हो रहा है, कवर हो रहा है। तो इसमें आपका टू नेबरिंग एटम्स की अगर हमें डिस्टेंस निकालनी है तो इसकी टोटल जितनी हमारी क्या आएगी, लेंथ आएगी, उसको अगर हम डिवाइड बाई टू कर देंगे तो हमें डिस्टेंस पता चल जाएगी। टू नेबरिंग डिस्टेंस, सपोज ये आपका टू आता है, टू नेबरिंग डिस्टेंस की अगर हमें डिस्टेंस निकालनी है तो हम क्या कर देंगे, two by two, that means one. तो इतने की आपकी डिस्टेंस आ गई वन। ठीक है, तो पहले हमें इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो किस तरह से हम फाइंड आउट करेंगे, डिस्टेंस आपकी ए डी बाई टू आएगी, नो डाउट। ठीक है, फिर आपका इन ट्राइंगल, फिर सबसे पहले हम एक ट्राइंगल लेंगे A B C, A B C. अब इसमें ए सी फाइंड आउट करेंगे अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम, जैसे हमने पहले फाइंड आउट किया था। तो A C is A C square equals to A B square plus B C square. तो A B is edge is A and B C is also A in a cube. तो A C square is equal to A square plus A square. तो ए सी की वैल्यू पता है हमें कि ए सी की कितनी निकलेगी, टू ए स्क्वायर निकलेगी निकलेगी। तो ए सी आपका यहाँ पे क्या कितना निकल जाएगा बच्चों, ए सी आपका आ जाएगा कितना, two A square. A C square is equal to, sorry, A C square is equal to two A square. अब ए सी की वैल्यू निकालेंगे, रूट खत्म कर, यहाँ का स्क्वायर खत्म करेंगे, नेक्स्ट साइड का हमें क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर रूट करना पड़ेगा। तो आपका ए सी is equal to आ गया रूट टू इंटू ए। ठीक, अब इसमें मैंने बोला आपको ये वाला ट्राइंगल भी लेना है, तो इसमें हमें ए डी की वैल्यू निकालनी है। तो now in right angle, angle A D C, A D C, इसमें हमने ए डी फाइंड आउट करना है। तो ए डी फाइंड आउट करना है तो क्या, किसका स्क्वायर होगा, A C square plus C D square according to Pythagoras theorem. Again यहाँ पे एक ट्राइंगल बन रहा है आपका ये, ठीक है। तो ए डी अगर हमने फाइंड आउट करना है तो आपको A D square is equal to A C square plus C D square according to Pythagoras आपको फिर से यहाँ पे सॉल्व करना पड़ेगा। तो हम इसको इस फॉर्मूले में अगर वैल्यू निकालते हैं तो A D square is equal to A C square plus D C square. तो ए सी स्क्वायर हमने अभी फाइंड आउट किया, A C square two A square था, तो डायरेक्ट ये वाली वैल्यू पुट अगर कर दें, A D square is equal to root two A square और ए डी सी स्क्वायर कितना हो जाएगा, ए, तो ए स्क्वायर, तो टोटल कितना हो गया, A D square is equal to three A square. All right, और स्क्वायर खत्म किया, सेकंड साइड का हमें रूट ले लेंगे, तो ए डी की वैल्यू आपकी निकल गई रूट थ्री इंटू ए। ठीक, और डिस्टेंस हमने कैसे निकालनी है, ए डी बाई टू, तो ए डी निकल गया आपका इतना, इसको अगर हम डिवाइड बाई टू कर देंगे तो आपका डिस्टेंस पता चल जाएगा। डिस्टेंस किसके बीच में, टू नेबरिंग एटम्स के बीच में। ऑल राइट, तो आपका D is equal to A D, value of A D is root three into A by two.
ठीक है, तो ये आपका डी निकल गया। अब हम रेडियस निकालेंगे अगर बीसीसी का कि रेडियस कितना होगा, तो रेडियस आपका डी बाई टू, ठीक है, तो radius is equal to D by two, that means D की वैल्यू थी ये root three into two upon two upon two, ये डी है आपका, इसका डिवाइड बाई टू इंडिकेट करेगा आपका बीसीसी के रेडियस को। सॉल्व करोगे तो आपका आ जाएगा आर रूट टू, ये टू क्या है आपका मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो रूट इज इक्वल टू आपका root three into A upon four. All right, तो आपका बीसीसी का रेडियस का formula root three into two upon four. All right, I hope आपको ये समझ में आया होगा कि ये जो रेडियस है इनका आपका बच्चों न्यूमेरिक, ये जो आपका डेरिवेशन है ये आपसे नहीं पूछा जाता है, आपको सिर्फ फॉर्मूला ध्यान रखना है कि सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल की रेडियस क्या है आपकी, एफसीसी की यूनिट सेल, एफसीसी यूनिट सेल की आपकी रेडियस क्या है और बॉडी सेंटर्ड यूनिट सेल की आपकी रेडियस क्या होती है। इस पे बेस्ड आपके आगे हम न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। I hope you like this video. Thank you for watching.